दोस्तों, बहुत आप लोगों का बार बार रिक्वेस्ट में और सचमुच का सब लोग फेस कर रहा है पावर सप्लाई का बारे में ना, और ख़ास करके कैपिटल कॉम्प्लेक्स में तो परेशान तो सब है। और हमको पता चला है कि एक एक लाइनमैन, वायरमैन और जो इलेक्ट्रिशियन लोग, सब लोग कहीं ना कहीं में काम कर रहा है। रात को बिजली का तार का ऊपर में बैम्बू गिर रहा है, कहीं में इलेक्ट्रिक पोस्ट ही गिर रहा है वेदर ख़राब होने का वजह से। और दो तीन दिन से जो गर्मी हुआ है ना, गर्मी को तो बर्दाश्त नहीं कर रहा है। शायद ओवर हीटिंग का वजह से शायद लोड शेडिंग हो रहा है क्या, या ज़्यादा रिक्वायरमेंट का वजह से लोड शेडिंग हो रहा है क्या, क्योंकि अभी पहले जैसा Itanagar नहीं है। अभी बहुत लोगों का घर में एसी है, कूलर है, पंखा है, बिजली है, बल्ब है, घर का बाहर में भी लाइटिंग सिस्टम लगा के रखा हुआ है, तो शायद रिक्वायरमेंट ज़्यादा हो गया। लेकिन रिक्वायरमेंट ज़्यादा हो गया इसका ये मतलब नहीं है कि हम लोगों के पास में प्रोडक्शन नहीं हो रहा है। आपको पता है कि अरुणाचल प्रदेश में अभी तक जो है हम लोग जनरेशन 1200 मेगावाट कर रहा है, लेकिन अभी अरुणाचल प्रदेश नेशनल ग्रिड से कनेक्टेड हो गया है, नेशनल ग्रिड से कनेक्टेड हो गया। उसके बाद अलग अलग ट्रांसमिशन लाइन भी है आपका, विश्वनाथ चाराली से प्राइवेट लोग डेवलपर लोग भी करके रखा है, फिर अभी लखीमपुर से भी कनेक्ट होने जा रहा है। Itanagar में चार पाँच फीडर, छः सात फीडर आ रहा है, तो फिर पावर सप्लाई कट क्यों हो रहा है, ये समझ में नहीं आ रहा है। लेकिन हम पोतम साहब को भी आप लोग बार बार लिख रहा है और हमको भी बार बार आप लोग लिख रहा है, तो मजबूरी में सुनने में आया कि तालो पोतम साहब ने आज पावर डिपार्टमेंट का काफ़ी लोगों के साथ बातचीत किया है और डिस्कस किया है। लेकिन सबसे बड़ा चीज़ हमको जो आज पूरा मीटिंग का जो और पावर डिपार्टमेंट में भी अलग अलग मीटिंग चल रहा था, वो मीटिंग का जो हमको एक रेजोल्यूशन पता चला कि अभी हम जो चेम्बर में है TK Tara, chief engineer power का है, ट्रांसमिशन का है, मॉनिटरिंग भी देखते हैं, और सबसे बड़ा चीज़ है कि प्लानिंग प्लानिंग प्रोसेस में भी उनका बहुत बड़ा रोल है डिपार्टमेंट में, और बहुत एक्टिव भी है। मैं उनको ऑलमोस्ट बचपन से देखता हूँ, बहुत एक्सपीरियंस इंजीनियर है। उन्होंने आज एक कमिटमेंट किया है कि Itanagar को लगता है कि दो तीन दिन का अंदर में Itanagar का जो भी इशू है, मैक्सिमम जो मेजर इशू है उसको सॉर्ट आउट करेगा, और Naharlagun का इशूज़ को सॉर्ट आउट करेगा एक दो सप्ताह के अंदर में। Naharlagun में कुछ इश्यूज है, मैंने आपको पहले भी बताया था, कनेक्टिविटी का इशू है, लोकल इश्यूज बहुत ज़्यादा है Naharlagun में, और ऑलमोस्ट कोई ना कोई सेक्टर में कट होता है। वहाँ डिस्ट्रीब्यूशन में भी प्रॉब्लम है, तार में भी प्रॉब्लम है, रोड कंस्ट्रक्शन चल रहा है वो भी एक इशू है, इसीलिए Naharlagun में तो कुछ कुछ इशू है। लेकिन हम तारा साहब से बात करेगा कि तारा साहब का कमिटमेंट क्या है, कैसे करेगा, और इस चीज़ को आप लोग भी थोड़ा सा समझने के लिए कोशिश कीजिए। हालांकि नो डाउट गर्मी में किसी को बर्दाश्त नहीं हो रहा होगा, लेकिन थोड़ा सा समझना पड़ेगा। कोशिश कीजिए आप लोग समझने के लिए कि प्रॉब्लम कहाँ है। लोड शेडिंग हो रहा है तो हालांकि सर का एक्चुअली अलग ब्रांच था, लेकिन मैं कोशिश किया क्योंकि आज जो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग मीटिंग में तारा साहब भी ज्वाइन किया था ऑन बिहाफ ऑफ, uh, दूसरा ब्रांच का ऊपर में, तो कमिटमेंट इन्होंने दिया है, तो कमिटमेंट को कैसे फुलफिल करेगा तारा साहब। <laughs> गुड आफ्टरनून। और आपको थोड़ा सा हम एक्चुअली परेशान करने के लिए इसलिए आया कि पूरा Itanagar का जनता परेशान है, बिजली Itanagar हो गया और Naharlagun हो गया, लेकी वगैरह हो गया। तो देखिए कमिटमेंट आपने दिया है, क्या कमिटमेंट दिया है लोगों को पहले बता दीजिए और एश्योरेंस दीजिए कि किस टाइप से पावर डिपार्टमेंट काम कर रहा है और प्रॉब्लम कहाँ है।
गुड आफ्टरनून <clears throat> मनोज जी। अ, <clears throat> मैं Itanagar ICR, Itanagar capital region और उसके इर्द गिर्द <clears throat> तो इंक्लूडिंग दोईमुख एरिया, काफ़ी दिनों से मैं देख रहा था। हालांकि आपने बताया अभी <clears throat> कि मैं ट्रांसमिशन को मेनली देखता हूँ। Transmission that is 132 KV and above जो ट्रांसमिशन लाइंस होते हैं और उसके systems related systems EHV extra high voltage sub station वगैरह का, जहाँ की पावर का मेन <clears throat> सोर्स होता है, उसको मैं देखता हूँ और एनेबल करके रखता हूँ। तो <clears throat> EHV sub station that is 132 by 33 sub station तक कैपिटल एरिया में उसका कैपेसिटी का कोई कमी नहीं है। अ, और availability, availability of power is 24/7 और 365 days we have availability. Now slight हम लोगों का इशू प्रॉब्लम्स जो निकला है डिस्ट्रीब्यूशन एरियाज में, that is 33 KV and below voltage levels, जो कि पब्लिक के पास, कंज्यूमर्स के पास स्टेप डाउन फार्दर हो करके जो फाइनली एल टी लाइन बोल करके एल टी डिस्ट्रीब्यूशन लाइंस तक पहुंचते पहुंचते इसका बीच डिस्ट्रीब्यूशन एरियाज में थोड़ा इश्यूज निकला है। मैं कुछ दिनों से देख रहा था और ऑफ कोर्स ये 3 साल से थोड़ा प्रोनाउंस हो रहा था। Being, uh, in addition to transmission sector मेरे पास प्लानिंग और मॉनिटरिंग का भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो planning and monitoring of the department of power, power sector का होते हुए मुझे और भी एडेड, uh, रिस्पॉन्सिबिलिटी बन जाता है। वो सारे चीज़ को हम ओवरव्यू से देखते रहना और अपडेट करते रहना। उस हिसाब से मैं 3 साल से देख रहा था डिस्ट्रीब्यूशन सेक्टर में थ्रस्ट की ज़रूरी है और लोगों को इंथुसियास्टिकली इम्प्रूवमेंट करना ज़रूरी है, जिसके लिए मैंने <clears throat> मेरे कॉलीग्स और डाउन लाइन ऑफिसर्स को अवगत कराते रहे। समहाउ उसमें काफ़ी इश्यूज आए एंड जैसे कुछ एक मेरे कल परसों मैंने देखा honourable deputy chief minister, uh, sir who is also minister in charge of power department in Arunachal Pradesh, उन्होंने जो एक बोला, ए, पावर ग्रिड का रिलेटेड जो कॉम्प्रहेंसिव स्कीम प्रोजेक्ट एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट चल रहा है अरुणाचल प्रदेश में, 2018 को ये प्रोजेक्ट ख़त्म होना था, जिसके स्कोप में, अ, 132 केवी लेवल का तो है ही है, उसके नीचे 33 लेवल का 33 बाई 11 केवी सब स्टेशन जो डिस्ट्रीब्यूशन लेवल में मेन पावर हाउस होता है, हार्ट होता है, सोर्स होता है कैपेसिटी अपग्रेडेशन के लिए, उसमें Itanagar में आपके पास गोहपुर तीन आली प्रोविजन में था और, अ, सेंट्रल पावर हाउस में था, और राजभवन में था, पापुनाला में था, दोईमुख में था। ये पांच डिस्ट्रीब्यूशन डीएमएस जो बोलते हैं, डिस्ट्रीब्यूशन मैनेजमेंट सिस्टम का अंदर में जो सब स्टेशंस थे, उनको पावर ग्रिड ने 2018 को कंप्लीट करके हमें पावर डिपार्टमेंट को हैंड ओवर करना था। लेकिन ड्यू टू वेरियस रीजंस ये सब स्टेशंस आज तक कमीशन नहीं हो पाया, एक्सेप्ट राजभवन पावर हाउस जो जुलू, अपर जुलू एरिया में इंस्टॉल हुआ है और recently few months back complete हुआ, हमने टेक ओवर किया। That is only two into five M V A capacity का है और जिसमें भी और थोड़ा एक ट्रांसफार्मर काम नहीं कर रहा है, उसमें कुछ इश्यूज निकला है जो आज अभी दो घंटा पहले मैंने पावर ग्रिड को सामन करके बताया कि जल्दी आप उसको एड्रेस करो। तो बाकी सब स्टेशंस अभी कमीशन नहीं हुआ है। 2018 को जो कमीशन करना था वो अभी तक 2024 तक नहीं हुआ। इसलिए हम लोग एडेड कैपेसिटी गवर्नमेंट का साइड से, स्टेट गवर्नमेंट का साइड से हम लोगों ने नहीं लिया कि वो इन एडिशन बेकार में हम कैपिटल इन्वेस्टमेंट क्यों करें, पब्लिक फंड को मिसयूज क्यों करें, क्योंकि कॉम्प्रहेंसिव स्कीम जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने फंड देने वाला में आ ही रहा है। तो तो लोगों ने बाद में <clears throat> कमिटमेंट देते रहे, 18 को नहीं हुआ, 21 को देंगे। तो 21 तक हम लोगों ने ना ऐड किया ना अपग्रेड किया सिस्टम्स को, सब स्टेशन, क्योंकि वो कैपिटल इंटेंसिव होता है वो प्रोजेक्ट सब। तो उसके बाद 21 को नहीं हुआ, लोगों ने बोला नहीं अगला साल दे देंगे, एंड फाइनल कमिटमेंट दिए थे मार्च 24। मार्च 24 तक भी कंप्लीट नहीं हो पाया, जिसका रिजल्ट ये हुआ है कि पब्लिक डिमांड तो बढ़ते गया, इंक्रीज होते गया एंड एब्रप्टली इंक्रीज होते गया। और रिसेंट डेज में ऑल ऑफ अस फेल्ट इतना गर्म हुआ कि लोगों ने पूरा लोड डाल दिया। तो टोटल मेरा ये डिस्ट्रीब्यूशन एरियाज में सब स्टेशन कैपेसिटी सेचुरेटेड हो गया, ओवरलोडेड हो गया, जिसका चलते ट्रांसफार्मर वगैरह को बचाने के लिए नंबर वन डिस्ट्रीब्यूशन डिविजन्स ने मैनेज करने के लिए लोड शेडिंग रिसोर्ट करना पड़ा वो कैपेसिटी का वजह से। नंबर टू, जो डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क होता है उसको भी वेरियस स्टेक होल्डर्स है, उसको थोड़ा रेस्ट्रेन करके रखा, आगे अच्छा से नहीं ले जाने देने ले जाने में, जो कि एक फीडर में इलेवन के वी फीडर में फॉर एग्जांपल मैं <clears throat> उदाहरण लूँ, जी I S feeder बोल करके चंद्रनगर से एक जाती है उस तरफ गोपुर नाले, उस फीडर में इतना लोडेड हो गया, उधर आपका गोप ये तक चला जाता है, नो नो, आपका गंगा लेक जाके बात हो करके पोमा जोते पूरा चला जाता है बसर नालो तक। तो उस लाइन का बीच में भी मैंने एक मेंशन करना पावर ग्रिड का और स्कोप है। जोते में thirty three by eleven sub station बना हुआ है तीन साल से, लेकिन उसको चार्ज नहीं कर पा रहे हैं। यहाँ से मेरा E H B sub station Chimpu से ले जाना थर्टी थ्री के वी लाइन, उसको कंप्लीट नहीं कर पा रहा। तो अगर वो भी चार्ज होता तो काफ़ी लोड रिलीफ होता, तो लोड शेडिंग में मदद होता, रिलीफ होता। लेकिन अभी distribution executive engineer capital division ने कल परसों भी जायजा लिया, कल डिप्टी कमिश्नर का साथ ही बेचारा घूम रहे थे दोनों। I am very happy, Talo Potom साहब जो कैपिटल डीसी हैं, very proactive, always on the toe. तो उस सिंगल फीडर को थोड़ा लोड रिलीव करने के लिए ओवर ओवरलोडेड हो गया, उसको एक <clears throat> अलग एक फीडर क्रिएट करना था, सब फीडर, जो कि सर्वे के अनुसार only through C W C premise से जाता है। सेंट्रल वाटर कमीशन का एक उधर प्रीमाइस है चिंपू में, उसका थ्रू तीन चार स्पैन लाइन जाता है। उसको अगर क्रिएट किया जाए तो G S I feeder relieve हो जाता है, तब लोड शेडिंग कम्प्लीटली एलिमिनेट हो जाता है। तो अनफॉर्चुनेटली सी डब्ल्यू सी अथॉरिटीज़ ने मना कर दिया, आप मेरे प्रीमाइस में लाइन गाड़ नहीं सकते, नहीं ले जा सकते, क्योंकि all of us have some responsibility towards society, towards community, in which we are also part, everybody is part of the society and community. थोड़ा तो प्लस माइनस चलना चाहिए, क्योंकि खुद भी तो कंज्यूमर है। तो उसको मैंने <clears throat> डीसी साहब को रिक्वेस्ट किया and readily he took it, and उन्होंने बोला वो आर ओ डब्ल्यू जो है राइट ऑफ वे इशू जो है उसको फटाफट क्लियर कर देंगे सी डब्ल्यू से बात करके। आई अंडरस्टैंड वो अभी लाइन गाड़ रहे हैं, पोल गाड़ रहे हैं और जल्दी ख़त्म हो जाएगा, टेम्पोररी हो इंटरिम हो whatever it be, then that area should be devoid of load shedding within two to three days. और रहा आपका बहुत बड़ा रियली हिटिंग एरिया ये Akashdeep area, R K mission area and Ganga market area, इसमें भी सेम इशू है, फीडर ओवरलोडिंग। ये काफ़ी समय से, काफ़ी सालों से चल रहा था, I am aware of that. तो उसको भी एग्जीक्यूटिव इंजीनियर को स्पेसिफिक डायरेक्शन दिया गया, गाइडेंस दिया गया क्या क्या करना चाहिए to get rid of this load shedding menace, and he is on the job, they are on the job, my distribution teams are on the job. And this morning <clears throat> हम लोग फिर उनका jurisdictional distribution zonal chief engineer Takum sir का उधर हम लोग सुबह भी मीटिंग बैठे थे, उसमें भी लोगों को लाया गया और based on our experience, our knowledge, ये डिविजनल यूनिट्स को, फील्ड यूनिट्स को हम लोगों ने डायरेक्शन दे दिया and they have they have also assured completion of the arrangement to relieve of the load shedding systems within uh, three to four days. तो yes, we hope, we hope.
चार दिन। तो आज आज तारीख हो गया।
I will not take give you commitment to to the public risky commitment मैं नहीं दूंगा। मैंने वीसी में तो पुतुम सर
नहीं, तालो, ये तालो पोतुम एक हो गया एडमिनिस्ट्रेटर में, इंजीनियर में TK Tara को हम लोग जानते हैं, जो बोलता है करता है, तो इसलिए आप जो बोलेगा करेगा। कितना दिन आप बताइए?
यस, तो मैं तो करवा ही दूंगा, दो मेरा डायरेक्ट कंट्रोल में नहीं है, but as planning in charge chief engineer of the department I will get the work done what I say. तो within the week, maximum of within this week by Sunday Itanagar का load shedding issue should be get rid of.
अच्छा, Naharlagun का इशू थोड़ा सा, Naharlagun में भी बहुत परेशान है लोग।
मैं उतना that is that that is with regards to Itanagar. Naharlagun का उसमें <clears throat> uh, इसमें मैं बोलूँगा Naharlagun area is fed power from E H B sub station Lekhi, that is department of powers मेरा अंदर में है। उसमें ट्वेंटी एम वी ए का कैपेसिटी है, नाइनटीन मेगावाट जिसका की capacity actually actual load eighteen megawatt लेना चाहिए, नाइनटीन मेगावाट तक चढ़ गया। उसके बाद मैं और नहीं लोड कर सकता। Naharlagun का load leaps and bounds increase हो रहा है, मैंने अनएक्सपेक्टेड Naharlagun एरिया में, जिसका वजह से ओवरलोडेड हो गया Naharlagun सब स्टेशन का। 18 मेगावाट के जगह में अभी तक 19 मेगावाट रजिस्टर हो गया, उसको मैंने रेस्ट्रिक्ट करके रख दिया। But due to that also load sheddings are happening. But power grid का निर्जुली में two into fifty M V hundred M V जिसका कि एटी मेगावाट कैपेसिटी है, that is lying as like that huge capacity उधर अभी ऐसे बैलेंस पड़ा हुआ है। I had been encouraging my distribution offices to have alternate connectivity from Nirjuli power grid sub station to avail, to absorb the available capacity in our distribution area. Uh, unfortunately, that could not happen uh, till date, but I have now uh, personally taken up that, uh, despite the fact that I am not the direct authority of the distribution area, but as planning chief I am repeatedly telling. तो मैंने रिस्पॉन्सिबिलिटी देख करके I have directed them to comp, जो कि एक्चुअली टू इसमें पब्लिक का भी वो है, रिस्पॉन्सिबिलिटी है। दो existing thirty three K V line Nirjuli power grid का सब स्टेशन से Naharlagun thirty three by eleven sub station जो कि पावर हाउस बोला जाता है, उधर तक आ करके Itanagar तक वो दोनों फीडर्स जाते हैं, जिसमें से आराम से ऐसे सिचुएशन में लाइन पावर सुनो, पावर ले सकता था।
लूपिंग कर सकता है ना सर?
वो loop in loop out technical term हो तो आप लोगों के लिए, लेमैन के लिए कनेक्टिविटी बात, सिंपल कनेक्टिविटी वो ले सकता था। लेकिन ओवर द पीरियड क्या हुआ, जब लेखी का सब स्टेशन हमारा E H P sub station commission हुआ, उधर से ही Naharlagun पावर हाउस लेते रहे और Nirjuli line between Nirjuli and Naharlagun उसको थोड़ा केयरलेस हो गया। तो पब्लिक जो लोगों ने इरेस्पॉन्सिबल पब्लिक बोलूँगा, इरेस्पॉन्सिबल सिटीजन्स बोलूँगा, लोगों ने वो लाइन को खोद खोद के उखाड़ दिया। तो अभी वो लाइन बहुत सेगमेंट लाइन ही नहीं है, तोड़ ताड़ के रख दिया। तो उसको रिक्रिएट करने का अभी वो चल रहा है। The line has to be immediately restored back with additional poles, additional conductors, additional routes. कुछ कुछ जगह में ऐसा कर दिया कि पोल को उखाड़ करके उधर घर ही बना के रख दिया, आरसीसी बिल्डिंग। तो those have to
तो अभी सर आपको निरजुली और Naharlagun का बीच में अभी स्टार्टिंग करने के लिए जगह तो मिल जाएगा होगा,
उसको we somehow we have to manage. And I have requested the deputy commissioner and he is so proactive. उन्होंने वीसी में ही आज देखा एसपी लोगों को भी ऑन बोर्ड लेकर के मीटिंग कर रहे थे। And I am very happy, mayor साहब, ऑनरेबल मेयर साहब was also on board the VC and I had the privilege to see them all on board the VC. बहुत अच्छा एनवायरन इंटरेक्शन हो रहा था। आई कुड, मुझे और भी टाइम मिलता मैं इन लोगों को और रूबरू हो सकता था, लेकिन और दो तीन मीटिंग थे यहाँ इम्पोर्टेंट मीटिंग के लिए आपका इंडिपेंडेंस डे सेलिब्रेशन डब्ल्यू से डब्ल्यू का, और बाकी लोग भी एन एच पी सी लोग आए हुए थे, तो I have to take care. तो मेरा बात को उनको रख करके मैं एग्जिट होके अनदर मीटिंग अटेंड करने चला गया था। ये <clears throat> that those two feeders will also be connected within two weeks.
मतलब निरजुली Naharlagun को भी आप कनेक्ट दो सप्ताह में,
Yes, yes, yes. Within two weeks, I will make them to connect. And Doimukh area, Borum area, Yupia area में भी लोड शेडिंग चल रहा था, उसको हम कहीं ग्रुप में देख करके there also I personally intervened and I met them and I making them to get connected from Nirjuli sub station where capacity is abundantly available. उसको इंटरिम अरेंजमेंट हो कैसे हो मैं कनेक्ट कराऊंगा और पब्लिक का सफरिंग को मैं रिलीव कर दूंगा विद इन टू वीक्स टाइम।
ऐसा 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 होना चाहिए। देखिए ऑफिसर्स हो तो TK Tara जैसा, हम तो तारीफ़ करते हैं क्योंकि जो कमिटमेंट करता है वो निभाता है। तो तालो पोतुम साहब को भी रिक्वेस्ट है, और जो Itanagar और Naharlagun का एसपी है और एसपी ट्रैफिक को भी एक रिक्वेस्ट होगा कि ये काम करने का समय थोड़ा सा मदद कीजिएगा, क्योंकि काफ़ी समय में देखा है कि पब्लिक लोग कभी-कभी रिस्ट्रेन करता है काम करने के लिए, ऑब्स्ट्रक्शन भी क्रिएट करता है। तो उन ऑब्स्ट्रक्शन ना करें, क्योंकि वो जो ऑब्स्ट्रक्शन करने वाला उनको भी बिजली चाहिए, आपको भी चाहिए, हमको भी चाहिए। तो ये लोड शेडिंग से यदि छुटकारा मिलना है तो हम लोगों का ये बिजली वाला काम को करने देना पड़ेगा। और सफरिंग्स तारा साहब भी बहुत दुखी है, मतलब लोगों में जो सोशल मीडिया में जो लिख रहा है, जो वीडियो डाल रहा है, वो देख देख के उनको भी काफ़ी दुख लगा और उन्होंने एक कमिटमेंट लिया है। हालांकि उनका ब्रांच भी नहीं था, लेकिन फिर भी उन्होंने एक कमिटमेंट लिया है कि करके दिखाएंगे, और ये इनका कमिटमेंट है। हमको लगता है कि 15 अगस्त, 2 सप्ताह है ना, 15 अगस्त तक ऑलमोस्ट पूरा काम ख़त्म कर देगा। कॉम्प्रिहेंसिव स्कीम चलते रहेगा, वो अलग है, वो पूरा स्टेट का बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है, वो चलते रहेगा, लेकिन कैपिटल कॉम्प्लेक्स का लोगों को छुटकारा ज़रूर मिलेगा, ये इनका एक कमिटमेंट है। और ये खुद भी जा कर के ग्राउंड में भी चलते हैं, ऐसा ये ऑफिसर है, मैं उनको काफ़ी दिनों से देखा है। तो देखते हैं, चलिए तारा साहब का कमिटमेंट फुलफिल भी होगा और हम लोगों का दुख का सॉल्यूशन भी होगा ना तारा साहब, एक सॉल्यूशन भी होगा। थोड़ा सा एक लास्ट वर्ड बोल दीजिए।
हाँ, मेरा एक ये होगा, मैं तो कमिटमेंट आपको दे दिया, पब्लिक को दे दिया थ्रू you. एक मेरा साइड से पब्लिक को भी, हम पब्लिक में मैं खुद भी इन्वॉल्व हूँ, इंक्लूड हूँ, आप भी इंक्लूड है, because all of us consume electricity. हमको उसको सोच करके ये अपने आप को ये एक माइंड में लेना पड़ेगा, to be a responsible citizen. Not only right को आप डिमांड करना, हमारा ऑब्लिगेशंस, हमारा ऑब्लिगेशंस कहाँ है, मॉरल ऑब्लिगेशंस, स्टैट्यूटरी ऑब्लिगेशंस, वो भी हम याद रख करें। मेरा अपील ये रहेगा, आज डीसी साहब के थ्रू, मेयर के थ्रू, कॉरपोरेटर्स के थ्रू भी मैंने रखा है। अ, अभी जैसे मैंने बताया, दो थर्टी थ्री के वी फीडर को आपने तो तहस नहस कर दिया, जिसका खामियाजा आप, आप खुद भी अभी भोग रहे हो, जिन्होंने भी किया, और हम सब लोग भोग रहे हैं लोड शेडिंग से। तो मेरा अपील ये रहेगा कि पब्लिक को, अ, चलो हम लोग रेस्पॉन्सिबल, रेस्पॉन्सिबल सिटीजन बनते हैं, रेस्पॉन्सिबल, अ, इंडिविजुअल्स बनते हैं, फ्यूचर को सोच के जहाँ जहाँ सर्विस सेक्टर्स का इले-, सर्विस लाइंस है, इलेक्ट्रिसिटी बोलो, वाटर सप्लाई बोलो, हम उसको सेफ साइड में रखते हैं। मेरा इलेक्ट्रिसिटी ट्रांसमिशन लाइन हो, डिस्ट्रीब्यूशन लाइन हो, उसका नीचे में आप, अ, ये फल पौधा गच्छी वच्छी बम, खास करके बम्बू बनाना ये सब मत लगाइए। आप लगा करके उसको आप तो काटने तो देते नहीं, आप उसको ग्रो करके टच करने देते हो, जो कि फॉल्ट क्रिएट करता है, सारे तब एरियाज़ को आप डिसरप्ट कर देते हो। और जब सर्विस यूटिलिटी सर्विस के लोग पर्सनल जाते हैं मेंटेनेंस करने के लिए, ट्रिमिंग करने के लिए, आप उसको मना करते हो, वो मत कीजिए, आप रिस्पॉन्सिबल बनिए। और डीसी साहब तो इतना प्रोएक्टिव है कि, अ, उन्होंने आज ही बोला कुछ भी ऐसा, अ, वो हो, आ, आप सपोर्ट ज़रूरी हो एडमिनिस्ट्रेशन साइड से। और मैं भी बोलते रहता हूँ मेरा फील्ड यूनिट ऑफिसर्स को, ऑफिशियल्स को, जब भी ऐसा आपको ऑब्स्ट्रक्शन इम्पेडिमेंट्स आते हैं, झगड़ा करने के बजाय एडमिनिस्ट्रेशन का आप support low, administration will clear all those और पब्लिक उसमें सपोर्ट करना ज़रूरी है, कंज्यूमर सपोर्ट करना ज़रूरी है, क्योंकि हम लोग अपना पर्सनल लोगों के लिए सर्विस के लिए नहीं कर रहे हैं। कोई भी पर्सनल सर्विस के लिए ना deputy commissioner is doing nor our people are doing, this is for common service. उसके लिए आप उसमें आप भी प्रोएक्टिव हो जाइए, आप भी कोऑपरेट करिए। कहीं दिखाई दिया आपका खुद का बम्बू या कोई भी गच्छी आमने सामने लाइन का आमने सामने आ गया, अपने आप आप ट्रिम करिए जब वो छूने से पहले, या जब छूने हो जाता है आ, हमारा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट को बता करके उसको ट्रिमिंग करने दीजिए। ये मेरा अपील रहेगा। और कोई भी इंफ्रास्ट्रक्चर को मैंने एक्सपीरियंस हुआ है, ट्रांसमिशन लाइन और कितना एरिया के लिए कितना पावर को कैरी करके जाता है। कैपिटल में सिर्फ सब स्टेशन एक है चिंपू में, आप उधर Naharlagun पपुनाला एरिया में एक ट्रांसमिशन लाइन टावर का नीचे आप खुदाई करके उसको एक टावर को गिरा दोगे, पूरा कैपिटल ख़त्म, पूरा डिस्ट्रिक्ट ख़त्म। ये ऐसा मत करिए, आप रेस्पॉन्सिबल बनिए, वो चीज़ आप अवॉइड कीजिए। और ये अपील मैं नॉट ओनली सिटीजन्स को करूँगा, उनके रिप्रेजेंटेटिव्स जो लीडर्स है। आज जैसे मेयर साहब को कहना था, कैपिटल में ऐसा हर सेक्टर में करते हैं इंक्लूडिंग इलेक्ट्रिसिटी, कि ये एक मॉडल बन जाए, एग्जांपल बन जाए बाकी एरियाज़ में कॉपी करने के लिए। ये मेरा ही सोच है और मेरा फील्ड ऑफिसर्स को, मेरे कॉलीग्स को, मेरे जूनियर्स को मैं हमेशा बोलता हूँ, let us do such innovative things, such safety things, such creative things in our own sector electricity में, कि ये एक बेहतर ऐसा चीज़ बन जाए कि इसके बाद स्प्रेड आउट ये मॉडल, कैपिटल का इलेक्ट्रिसिटी मॉडल बाकी डिस्ट्रिक्ट्स में, बाकी स्मार्ट टाउन्स में आगे स्प्रेड होते जाए, इमुलेट होते जाए और ये स्टैंडर्ड बन करके जितने भी हमारे नए नए लोग आएंगे वो जस्ट कॉपी करते जाना है। ऐसा हम लोग कोशिश करते हैं। यही मैं अपील करता हूँ सभी को। Thank you very much.